नमस्कार, सुप्रभात, स्वागत है आप सभी का। मैं हूँ आपके साथ प्रीति। आइए एक नजर डालते हैं सुबह सात बजे की सुर्खियों पर। अमेरिका में नौ साल बाद ब्याज दरों में चौथाई फीसदी बढ़ोतरी, अर्थव्यवस्था में तेजी के बाद फेडरल रिजर्व का फैसला, भारत से बाहर जा सकती है पूंजी, डॉलर में और मजबूती के आसार। आतंकवादियों की पनाहगार बना हुआ है पाकिस्तान, अमेरिकी प्रशासन ने पाकिस्तान के परमाणु कार्यक्रम पर भी जताई चिंता, भारत से संबंध सुधारने की दी नसीहत। जीएसटी पर सरकार ने दिए एक फीसदी अतिरिक्त कर हटाने के संकेत, वित्त मंत्री ने कहा जीएसटी दर को संविधान विधेयक में शामिल करना संभव नहीं, जल्द सर्वदलीय बैठक बुलाएगी सरकार। दिल्ली सचिवालय छापेमारी में विपक्ष ने की जेपीसी की मांग, कांग्रेस ने कहा इस्तीफा दें अरुण जेटली, सरकार ने कहा मामले पर ना हो सियासत। और अरुणाचल प्रदेश विधानसभा में स्पीकर को हटाने का प्रस्ताव ध्वनिमत से पारित, तैंतीस विधायकों ने किया समर्थन, दिल्ली में कांग्रेस अध्यक्ष ने की राष्ट्रपति से दखल की मांग। बुलेटिन में सबसे पहले खबर अमेरिका से है, जहाँ फेडरल रिजर्व ने ब्याज दरों में चौथाई फीसदी बढ़ाने का फैसला किया है। नौ साल के बाद ब्याज दरें बढ़ाई गई हैं। अब ब्याज दरें बढ़कर आधा फीसदी तक पहुँच जाएँगी। मंदी से बाहर निकलने के लिए इतने तक ब्याज दरें नहीं बढ़ाई गई हैं। अमेरिकी संघीय बैंक ने कहा है कि अमेरिका में घरेलू खर्च में बढ़ोतरी, व्यापार में निवेश और महँगाई की लगातार नीची दर की वजह से यह फैसला हुआ है। फेडरल रिजर्व के मुताबिक अमेरिकी अर्थव्यवस्था में तेजी आ रही है। केंद्रीय बैंक ने ब्याज दरों में और बढ़ोतरी का संकेत भी दिया। इस फैसले का असर भारत समेत दुनिया भर की उभरती अर्थव्यवस्थाओं पर पड़ सकता है। विदेशी संस्थागत निवेशक शेयर बाजार से पूंजी निकाल सकते हैं। फेडरल रिजर्व के इस कदम से अमेरिकी शेयर बाजारों में तेजी है, वहीं डॉलर और मजबूत हो सकता है।
The first thing that um, Americans should realize is that the Fed's decision today reflects our confidence in the U.S. economy, that um, we believe we have seen substantial improvement in labor market conditions.
और अमेरिका ने कहा है कि पाकिस्तान अभी भी आतंकवादियों की पनाहगाह बना हुआ है और वहां की सुरक्षा एजेंसियां तक आतंकवादियों को फलने फूलने के साथ साथ आश्रय देने में मदद कर रही हैं। अमेरिकी कांग्रेस यानी संसद की विदेश मामलों की समिति के प्रमुख एड रॉयस ने कहा कि पाकिस्तान में बीते कई दशकों में सरकारें आई और गईं, लेकिन आतंकवाद को बढ़ावा देने का काम जारी रहा। पाकिस्तान के मसले पर संसदीय समिति में सुनवाई के दौरान उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को अमेरिका से आतंकवाद के खिलाफ लड़ने के लिए भारी आर्थिक सैन्य सहायता मुहैया कराई गई, लेकिन बदले में पाकिस्तान ने आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई में सहयोग से किया वादा नहीं निभाया। उन्होंने कहा कि संशय के बावजूद पाकिस्तान को परमाणु कार्यक्रम जारी रखने तक की छूट दी गई। रॉयस ने नाराजगी जताते हुए कहा कि उसामा बिन लादेन को मारने के लिए चलाए गए ऑपरेशन की जानकारी अगर पाकिस्तान सरकार को दी गई होती तो ये अभियान निश्चित तौर पर नाकाम हो जाता। राष्ट्रपति बराक ओबामा के सहयोगी और अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मसले पर नियुक्त विशेष प्रतिनिधि रिचर्ड जी ओस्लान ने भी समिति के सामने कुछ ऐसी ही राय पेश की। ओस्लान ने पाकिस्तानी परमाणु कार्यक्रम पर भी चिंता जताई है। ओस्लान ने कहा कि भारत के साथ संबंध सुधारना न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि समूचे क्षेत्र के लिए बेहतर होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एच वन बी और एल वन वीजा पर भारतीय कंपनियों की चिंताएं अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा को बताई हैं। बराक ओबामा ने कल नरेंद्र मोदी को जलवायु समझौते पर सहमति के लिए बधाई देने पर फोन किया। प्रधानमंत्री ने कहा कि अमेरिका में प्रस्तावित कानून से भारतीय आईटी कंपनियां और पेशेवर चिंतित हैं। दरअसल अमेरिका में नौ ग्यारह नाम से स्वास्थ्य कानून प्रस्तावित है। इसके तहत एच वन बी और एल वन वीजा के लिए भारतीय कंपनियों को दो हजार डॉलर और देने पड़ सकते हैं। बिल की भाषा ऐसी है कि इसका असर सिर्फ भारतीय कंपनियों पर पड़ेगा। नेस्कॉम के मुताबिक पिछले पांच साल में भारतीय कंपनियों ने हर साल सात से आठ करोड़ डॉलर चुकाए हैं। अरुणाचल प्रदेश की राजनीति में नया मोड़ आ गया है। मौजूदा स्पीकर नबाम रेबिया को हटाने से जुड़े प्रस्ताव विधानसभा से ध्वनिमत से पारित हो गया। पारित प्रस्ताव पर 33 विधायकों के हस्ताक्षर हैं। इनमें कांग्रेस के 20 बागी विधायक, बीजेपी के 11 और दो निर्दलीय विधायक शामिल हैं। हालांकि विधानसभा परिसर को सील करने के बाद कल सदन की बैठक सामुदायिक भवन में हुई, जिसकी अध्यक्षता डिप्टी स्पीकर तेंजिन नेरबू ने की। नेरबू भी कांग्रेस के बागी विधायकों में से एक हैं। इस पूरी घटना को स्पीकर नबाम रेबिया ने अवैध और असंवैधानिक करार दिया है। उन्होंने अयोग्य करार दिए गए कांग्रेस के चौदह बागी विधायकों की बैठक में हिस्सा लेने पर सवाल खड़े किए हैं।
कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने आरोप लगाया है कि अरुणाचल प्रदेश में संवैधानिक मर्यादा का पालन नहीं किया जा रहा है। उन्होंने इस मसले पर राष्ट्रपति से शिकायत करते हुए दखल की मांग की है। इस मसले के लिए कांग्रेस केंद्र सरकार को जिम्मेदार ठहरा रही है। पार्टी ने कल लगातार दूसरे दिन भी संसद के दोनों सदनों में इस मुद्दे को उठाया।
सोनिया गांधी की अगुवाई में कांग्रेस प्रतिनिधिमंडल ने अरुणाचल प्रदेश में राज्यपाल जेपी राजखोवा के सत्र बुलाने की राष्ट्रपति से शिकायत की। उन्होंने इस मसले पर राष्ट्रपति से हस्तक्षेप की मांग भी की।
We have asked the president, we have actually, we seek, we, we met him to seek his protection, to ensure the sanctity of the Constitution.
Congress का आरोप है कि केंद्र सरकार के निर्देश पर राज्यपाल अरुणाचल में बहुमत वाली कांग्रेस सरकार को अस्थिर करने की कोशिश कर रहे हैं।
गवर्नर का विधानसभा को बुलाना और उसमें डायरेक्शन देना कि कैसे विधानसभा की कार्रवाई होगी, कौन बैठेगा चेयर पे, किसको हटाया जाए, ये तो इतनी अनकॉन्स्टिट्यूशनल बात कभी आज तक हुई नहीं है और ये तमाम चीज़ें केंद्रीय सरकार, बीजेपी की सरकार के द्वारा की जाती हैं।
कांग्रेस ने संसद के दोनों सदनों में भी इस मसले को उठाया। राज्यसभा में इस वजह से कई बार कार्यवाही स्थगित करनी पड़ी। राज्यसभा में कांग्रेस सांसदों ने राज्यपाल को बर्खास्त करने की मांग की। लोकसभा में शून्यकाल के दौरान कांग्रेस नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि अरुणाचल में संविधान की हत्या की जा रही है।
के टू थर्ड मेजोरिटी से आए हुए कांग्रेस पार्टी को हटाने के लिए और वहां पर नॉन कांग्रेस पार्टी को अधिकार में लाने के लिए ये कोशिश चल रही है।
जबकि संसदीय कार्य मंत्री वेंकैया नायडू ने सदन में राज्यपाल के कामकाज पर बहस करने की कोशिश को गलत ठहराया। उन्होंने कांग्रेस पर अंदरूनी मसलों को सदन में उठाने का भी आरोप लगाया।
They are fighting among themselves. Today, the speaker has disqualified 14 MLAs. Kharge ji is talking of the constitution. He is facing a no confidence motion, speaker, and he disqualifies MLAs.
इसके बाद सोनिया गांधी और राहुल गांधी के साथ कांग्रेस के सभी सदस्य वॉकआउट कर गए। कांग्रेस अरुणाचल प्रदेश में मंत्रिमंडल की सलाह के बगैर राज्यपाल की ओर से सत्र बुलाए जाने का विरोध कर रही है। राज्यपाल ने जनवरी में तय सत्र की बजाय 16 दिसंबर से तीन दिन का सत्र बुलाने का आदेश जारी कर दिया। कृति मिश्रा और प्रणव गोस्वामी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, Rajya Sabha TV.
और अब जीएसटी से जुड़ी खबर। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने जीएसटी पर कांग्रेस से फिर से सहयोग की अपील की है। उन्होंने कांग्रेस के एक फीसदी अतिरिक्त कर हटाने की मांग को स्वीकार करने के संकेत भी दिए हैं। वित्त मंत्री ने कहा कि जीएसटी को सभी दलों को स्वीकार करना चाहिए क्योंकि ये देश के विकास से जुड़ा है। सरकार जीएसटी पर सहमति के लिए एक बार फिर सर्वदलीय बैठक बुलाने की तैयारी में है।
And now to speak next is Dr.
केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली ने जीएसटी पर कांग्रेस के सुझाव मानने के संकेत दिए हैं।
Mukesh Gupta, President PhD.
दिल्ली में आयोजित एक कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि सरकार एक परसेंट अतिरिक्त टैक्स हटाने की मांग को स्वीकार कर सकती है, लेकिन वित्त मंत्री जीएसटी दर को संविधान विधेयक में शामिल करने की मांग पर सहमत नहीं हैं।
The chief economic advisor, that agony prior to the passage of the bill. But I think the real strength of India's democracy is not that we will be able to pass it. We have to introspect the weakness of democracy that on an issue where everybody claims to support it, and still the country feels helpless in not being able to pass it. And therefore, the more the pressure you build, the more
वित्त मंत्री अरुण जेटली ने जीएसटी इन इंडिया कार्यक्रम में कहा कि संसद में विपक्ष विधेयक पर रुकावट पैदा कर रहा है, जिससे सत्र नहीं चल पा रहा है। अगर ऐसा ही रहा तो ये भविष्य में विपक्ष के लिए मिसाल बन जाएगा, जबकि व्यापारिक समूहों ने बिल पारित नहीं होने पर चिंता जताई।
कॉर्पोरेट चाहता है जीएसटी बिल जितना जल्दी पास हो उतना एक अच्छा इंडस्ट्री के लिए भी अच्छा है, देश के लिए भी अच्छा है। इस वक्त इंडस्ट्री के अंदर बहुत स्लो डाउन है, पूरी इकोनॉमी में, वर्ल्ड में स्लो डाउन है और उस स्लो डाउन को किल करने के लिए एक जीएसटी बिल एक बूस्टर होगा और इसको जितनी जल्दी पास किया जाए और इस सत्र में पास किया जाए बहुत ज़रूरी है।
also impacted because uh, global demands are slow, which also adversely impact us.
वित्त मंत्री ने उम्मीद जताई है कि अगले साल से वस्तु एवं सेवा कर लागू हो जाएगा।
Emphasis on increased spending on infrastructure continues to increase.
Vipin Chauhan, Rajya Sabha TV.
केंद्रीय कैबिनेट की कल भारतीय द्विपक्षीय निवेश समझौता के संशोधित मॉडल को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। इसका मकसद विदेशी निवेशकों को पर्याप्त सुरक्षा मुहैया कराना है। संशोधित मॉडल में विवादों के निपटारे के प्रावधान में सुधार शामिल हैं। कैबिनेट ने देश में भूमिगत कोयले को गैस में बदलने की नीति की रूपरेखा को मंजूर कर लिया। वहीं आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों को बिक्री के लिए कोयला खानों और खंडों के आवंटन के आरक्षित मूल्य और अग्रिम भुगतान के तौर तरीकों तय करने को भी मंजूरी दे दी है। इससे देश में कोयले के उत्पादन में वृद्धि करने में मदद मिलेगी और आयात पर निर्भरता कम होगी। साथ ही स्पेन के साथ बंदरगाह मामलों में सहयोग पर समझौते और ब्रिक्स देशों के बीच उचित बचत और ऊर्जा दक्षता पर करार को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी। इसके अलावा वाणिज्यिक न्यायालय, उच्च न्यायालय, वाणिज्यिक प्रभाग और वाणिज्यिक अपील प्रभाग विधेयक 2015 और संविधान अनुसूचित जाति आदेश 1950 में संशोधन को भी कैबिनेट की मंजूरी मिल गई है। दिल्ली सचिवालय में सीबीआई छापेमारी का विवाद थम नहीं रहा है। बीजेपी, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच आरोप प्रत्यारोप जारी है। लोकसभा में कई विपक्षी पार्टियों ने जांच के लिए जेपीसी के गठन की मांग की है, तो वहीं कांग्रेस ने वित्त मंत्री अरुण जेटली से इस्तीफा मांगा है। इस बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के प्रमुख सचिव राजेंद्र कुमार से कल लगातार दूसरे दिन भी सीबीआई ने पूछताछ की।
दिल्ली सचिवालय में छापेमारी में नया मोड़ आ गया। लोकसभा में तृणमूल कांग्रेस और वामपंथी दलों ने मामले की गंभीरता को देखते हुए जेपीसी गठन की मांग की है।
Let it be investigated. Let there be a joint parliamentary committee if necessary, that they should investigate all such issues. And madam, these, these issues should be discussed on the floor of the house in details.
Congress ने भी इसका समर्थन करते हुए वित्त मंत्री अरुण जेटली से इस्तीफा की मांग की है।
Absolutely, he should step down and there should be a JPC.
उधर सरकार ने एक बार फिर कहा कि सीबीआई अपना काम कर रही है और इस मामले पर सियासत नहीं होनी चाहिए।
Please understand the agencies must be allowed to function independently. This government is very clear. We don't interfere at all. I can tell the House, none in the government is aware. None in the government is aware of any raid. There was no raid on Delhi Chief Minister.
दूसरी तरफ दिल्ली सरकार अपने आरोपों पर अड़ी हुई है।
केंद्र के इशारे पर दिल्ली के मुख्यमंत्री के दफ्तर में मेमो सीज, यहां से उनके रजिस्टर, फाइल मूवमेंट रजिस्टर तक सीज करके ले जा रही है और फिर पार्लियामेंट में स्टेटमेंट दिया जा रहा है कि इसका मुख्यमंत्री के दफ्तर से कोई लेना देना नहीं है।
इस मामले में एक निजी संस्था ने दावा किया है कि छह महीने पहले उसने प्रधान सचिव राजेंद्र कुमार के खिलाफ मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, सीवीसी से शिकायत की थी, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई।
हम लोगों ने केजरीवाल साहब और एलजी और पीएम ऑफिस को वो केस कंप्लेन फॉरवर्ड किया था विद our notings.
समाजसेवी अन्ना हजारे ने भी प्रधान सचिव राजेंद्र कुमार की कार्यशैली पर सवाल उठाए हैं।
आपने अभी इतना बड़ा अफसर को अपने दफ्तर में नियुक्त किया, कम से कम ये देखना जरूरी है कि उसका बैकग्राउंड क्या है, उसका चारित्र कैसा है।
आरोप प्रत्यारोप के बीच सीबीआई ने आज राजेंद्र कुमार से फिर पूछताछ की। श्याम सुंदर के साथ अनु दीवान, Rajya Sabha TV.
वित्त मंत्री अरुण जेटली ने अपने ऊपर लगे आरोपों को बेबुनियाद बताया है। उन्होंने कहा कि ऐसे आरोपों को का वो जवाब देना नहीं चाहते हैं।
I can't answer a vague allegation without any basis. Secondly, a state government and a party which is in the dock for having supported corruption and having interfered in an investigation in this manner can't really deflect the issue without any basis.
और दिल्ली सरकार के आरोपों को सीबीआई ने भी सिरे से खारिज कर दिया है। सीबीआई ने एक बार फिर कहा कि मुख्यमंत्री के ऑफिस में छापे नहीं मारे गए हैं। सीबीआई के प्रवक्ता देवप्रीत सिंह ने कहा कि झूठे आरोप लगाए जा रहे हैं।
CBI also reiterates that the searches and the seizures on 15th of December 2015 were in conformity with the due process of law and legal procedures have been followed meticulously. CBI is committed to carry out its work in an absolutely free, fair and professional manner.
और फिलहाल रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द वापस लौटेंगे।
बात आम अवाम की, जीवन संग्राम की, दुनिया जहान की, जो करती है आप पर असर, हम बनाते हैं उसको खबर।
नमस्कार, Rajya Sabha TV में आपका स्वागत है।
देखिए RSTV विशेष, सिर्फ Rajya Sabha TV पर।
कला की दुनिया से जुड़े ताबिंदा सितारे, उनका संघर्ष, उनकी खुशियां, उनके गम।
हमें अपने जड़ों से जुड़ना है।
शख्सियत का होना खुदा के बराबर है।
क्रिएटिविटी का जज्बा आपके शरीर में चलता है, मुझे लगता है।
मैंने कहा अम्मा जो भी दाल रोटियों की खाऊंगा पर मैं रियाज करूंगा।
हर मुलाकात का अंजाम जुदाई।
उनकी कामयाबियों और उनकी जिंदगी की तस्वीर है प्रोग्राम शख्सियत।
थोड़ा मिले इज्जत का मिले।
ये पूजा है, ये एक इबादत है।
खाने के लिए भी सीखना पड़ता है।
रास्ते पे पड़े हैं एक कीटाणु की तरह, लाइक एन इंसेक्ट।
मिलिए हर हफ्ते एक नई हस्ती से, सिर्फ Rajya Sabha TV पर।
आजादी के बाद कैसे बदला परिवेश, कैसे बनी संसद, कैसे उठा देश।
When the world sleeps, India will awake to life and freedom. Freedom.
कौन थे वो लोग जो दे गए हमको शानदार विरासत, लोकतंत्र की मजबूत इमारत, Rajya Sabha टेलीविजन।
और आइए बुलेटिन में बात करते हैं कुछ और अहम खबरों की। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने पेट्रोल डीजल पर उत्पाद शुल्क बढ़ाने के फैसले का बचाव किया। उन्होंने कल राज्यसभा में इस बारे में उठे सवालों पर कहा कि इससे मिलने वाली राशि का बड़ा हिस्सा राज्यों को जाता है और बाकी राशि का इस्तेमाल बुनियादी ढांचों के विकास में लगता है। कांग्रेस समेत तमाम विपक्षी दलों ने सरकार पर कच्चे तेल की कीमतों में भारी गिरावट का आम लोगों तक फायदा नहीं पहुंचाने का आरोप लगाया।
कार्यवाही शुरू होने पर कांग्रेस ने पेट्रोल डीजल पर उत्पाद शुल्क बढ़ाने का मुद्दा उठाया। सदन में पार्टी के उपनेता आनंद शर्मा ने कहा कि सरकार ने सातवीं बार उत्पाद शुल्क में इजाफा किया है। उन्होंने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में भारी कमी आई है, लेकिन आम लोगों को इसका फायदा नहीं मिल पा रहा।
Petrol was selling
In May last year, in Delhi at 71 and diesel at 63, when the international price was $110. Today the international price is 35 and at 65 you are selling the petrol. You are profiteering. You have not transferred the benefits to the people.
Left Samajwadi party और जेडीयू समेत तमाम विपक्षी दलों ने भी इस मसले पर सरकार को घेरने
पे देखा कि डीजल और बात थी चार रुपया पाँच रुपया लीटर
कितने नीचे आने के बाद आयल के
की कोशिश की।
पेट्रोल में और डीजल में कमी होने जा रही है। तो कमी होने के बजाय कमी तो की कम और इस एक्साइज ड्यूटी के माध्यम से इसमें दाम बढ़ा दिया ज़्यादा।
ऑयल के दाम जो घटे हैं, इन्हीं के चलते आप अपने तरह के फिजिकल से लेके सारे घाटे आप पूरा करना चाहते हैं। ये बिल्कुल ठीक बात नहीं है।
वित्त मंत्री अरुण जेटली ने उत्पाद शुल्क बढ़ाने के फैसले का बचाव किया।
तो आपकी राज्य सरकारों ने उसी दिन उसको अपने वैट में कंज्यूम।
उन्होंने कहा कि एनडीए सरकार बनने के बाद पेट्रोल की कीमतों में 20 बार और डीजल की कीमतों में 16 बार कटौती की गई है।
तो आप लोग भूल गए, मेरे पास हर राज्य ने कितना वैट बढ़ाया ये भी लिस्ट बंगाल ने भी बढ़ाया, बिहार ने भी बढ़ाया, असम और मिजोरम को छोड़कर कांग्रेस के हर राज्य ने बढ़ाया।
जेटली ने कहा कि पहली बार सरकार खर्च में कटौती किए बिना राजकोषीय घाटे के लक्ष्य को हासिल करने जा रही है।
और मैं इसकी शिकायत नहीं कर रहा हूं। एक हिस्सा इसका कंज्यूमर पे जाता है, दूसरा हिस्सा इसका डेवलपमेंटल एक्टिविटी में जाता है, जिसका एक बड़ा हिस्सा राज्यों को जाता है। जो केंद्र ने एक्साइज लगाया बयालीस परसेंट राज्यों को गया, राज्यों ने अलग से वैट लगाया, और जो हमने लगाया वो सारा का सारा पैसा हम नेशनल हाईवे और रूरल रोड, ग्रामीण सड़क योजना के अंदर जा रहा है।
केंद्र सरकार डेढ़ महीने से कम समय में दूसरी बार पेट्रोल पर उत्पाद शुल्क में 30 पैसे प्रति लीटर और डीजल पर एक रुपये सत्रह पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी की है। इससे सरकार को ढाई हजार करोड़ मिलने की उम्मीद है। इससे पहले 7 नवंबर को पेट्रोल डीजल के उत्पाद शुल्क में इजाफा किया गया था। कृति मिश्रा, Rajya Sabha TV.
कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने केंद्र सरकार पर चाय मजदूरों की अनदेखी का आरोप लगाया है। पश्चिम बंगाल में चाय बागान मजदूरों की हालात को लेकर कल जंतर मंतर पर एक रैली में उन्होंने यह आरोप लगाया। राहुल गांधी ने कहा कि दुखद है कि प्रधानमंत्री चाय पर चर्चा करते हैं, लेकिन चाय उत्पादक मजदूरों का ख्याल नहीं रखते। उन्होंने प्रधानमंत्री के विकास मॉडल पर भी सवाल उठाया। राहुल गांधी ने कहा कि यूपीए सरकार समाज के सभी तबकों के लोगों के लिए खाद्य सुरक्षा कानून और मनरेगा जैसे कानून लेकर आई थी।
मैं चाहता हूं कि कांग्रेस पार्टी अधीर जी बंगाल में आप इनके लिए लड़े, मैं भी इनके लिए लड़ूँगा। और मैं वेस्ट बंगाल की सरकार को और हिंदुस्तान की सरकार को मैसेज देना चाहता हूं कि आप भी इनकी मदद कीजिए। ऐसा हिंदुस्तान हमें नहीं चाहिए जहां पे हमारे मजदूर भूखे मर रहे हैं, जहां पे इनका भविष्य नहीं है।
मुंबई एयरपोर्ट पर एयर इंडिया के विमान के इंजन में फंसने से टेक्नीशियन रवि सुब्रमण्यम की मौत हो गई। यह हादसा बीती रात तब हुआ जब मुंबई हैदराबाद फ्लाइट का सह पायलट सिग्नल समझने में गलती कर बैठा।
उसने पुशबैक सिग्नल को इंजन चालू करने का सिग्नल समझ लिया। इससे सुब्रमण्यम इंजन की तरफ खिंच गया। पुशबैक में विमान को एयरपोर्ट गेट तक ट्रॉली से खींचकर लाया जाता है। एयर इंडिया के अध्यक्ष अश्विनी लोहानी ने कहा है कि घटना की जांच शुरू हो गई है। पुलिस ने शव का पंचनामा कर लिया है, लेकिन मामला दर्ज करने पर कानूनी राय ली जा रही है।
एयर इंडिया जो फ्लाइट था मुंबई हैदराबाद जा रहा था 619, उसमें जब डिपार्चर होने के समय जो उसको पुशबैक किया गया, पुशबैक होने के बाद में जब पुशबैक निकाला जाता है उसी समय जो कर्मचारी पुशबैक निकालने के लिए गया तो उसको खींचा गया, इंजन ने रेस करने की वजह से खींचा गया तो उसकी मृत्यु हो गई है।
दिल्ली और एनसीआर में 31 मार्च से 2000 सीसी से ज्यादा डीजल एसयूवी गाड़ियों का रजिस्ट्रेशन मार्च तक नहीं होगा। बढ़ते प्रदूषण को रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने कल यह आदेश दिया। ग्रीन टैक्स को भी दुगना कर दिया गया है।
दिल्ली की आबो हवा को साफ बनाने के लिए सवा करोड़ से ज्यादा बाशिंदों को प्रदूषण से बचाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने कड़े फैसले लिए हैं। बुधवार को अदालत ने 2000 सीसी से ज्यादा की डीजल गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन पर प्रतिबंध लगा दिया है। 31 मार्च 2016 तक दिल्ली समेत पूरे एनसीआर पर यह पाबंदी लागू रहेगी।
कार्स और एसयूवीज जो डीजल पर चलती हैं उनके उनकी रजिस्ट्रेशन के ऊपर रोक लगाया गया है पूरी एनसीआर रीजन पे। उसके साथ साथ जो 2005 से पहले जो ट्रक्स बनी हैं वो दिल्ली के अंदर नहीं आ सकती।
जो बाहर से व्हीकल्स आती हैं कमर्शियल व्हीकल्स, उसमें उसके ऊपर एंट्री टैक्स डबल कर दिया है और वो व्हीकल जो ओल्ड हैं बी एस फोर पे 2005 से पुरानी वाली गाड़ियाँ, उनको बिल्कुल बैन कर दिया, उनकी एंट्री बैन है।
इसके साथ ही अदालत ने दिल्ली में दाखिल होने वाले कमर्शियल वाहनों पर ग्रीन टैक्स को दोगुना कर दिया है। इसी साल अक्टूबर में सुप्रीम कोर्ट ने कमर्शियल गाड़ियों पर ग्रीन टैक्स लगाया था। पहले ये टैक्स 700 और 1300 रुपए था, जो बढ़कर 1400 और 2600 रुपए हो जाएगा। अदालत ने यह साफ कर दिया है कि 2005 से 2015 तक के रजिस्ट्रेशन वाले कमर्शियल वाहन ही दिल्ली में दाखिल हो सकते हैं, उससे पहले के नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली में चलने वाली डीजल टैक्सियों को 31 मार्च तक सीएनजी में बदलने का निर्देश दिया है।
डीजल इंजन की कारों को प्रतिबंधित करने वाले सुप्रीम कोर्ट के आदेश में कई सबक हैं। डीजल इंजन बनाने वाली कारों को जहां नए सिरे से इस पर रिसर्च करना पड़ेगा कि कैसे इस तरह के इंजन का निर्माण किया जाए जिससे कि प्रदूषण कम से कम फैले। कैमरामैन सुधांशु के साथ दिल्ली से रविंद्र सिंह शोरान, Rajya Sabha TV.
सुप्रीम कोर्ट ने अपने अधिकारों का इस्तेमाल करते हुए उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त की नियुक्ति कर दी है। अदालत ने राज्य सरकार के नाकाम होने पर रिटायर्ड जस्टिस वीरेंद्र सिंह को इस पद पर नियुक्त किया। अदालत के बार-बार आदेशों के बावजूद उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त का पद लंबे समय से खाली था।
सुप्रीम कोर्ट ने अनुच्छेद 142 का इस्तेमाल करते हुए बुधवार को सेवानिवृत्त न्यायाधीश वीरेंद्र सिंह को उत्तर प्रदेश का नया लोकायुक्त नियुक्त कर दिया। चयन समिति के सदस्यों के बीच नाम पर सहमति नहीं बन पाने के बाद अदालत ने यह फैसला लिया।
जो काम इस कमेटी को करना चाहिए था वह काम कोर्ट को करना पड़ा, न्यायालय को करना पड़ा। ये शर्म की बात है अखिलेश सरकार के लिए।
इससे पहले 14 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट ने लोकायुक्त की नियुक्ति को लेकर उत्तर प्रदेश सरकार को कड़ी फटकार लगाई थी। सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार को 16 दिसंबर यानी बुधवार तक लोकायुक्त की नियुक्ति करने का आदेश दिया था। अदालत इससे पहले 24 अप्रैल 2014 को भी छह महीने के भीतर लोकायुक्त की नियुक्ति का आदेश दे चुकी थी, लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार नाम तय नहीं कर पाई। प्रदेश में करीब डेढ़ साल से लोकायुक्त का पद खाली पड़ा है। Ravindra Singh Sheoran, Rajya Sabha TV.
Supreme court ने जजों की नियुक्ति के लिए कॉलेजियम प्रणाली में सुधार के लिए कई दिशा निर्देश दिए हैं। अदालत ने कहा कि केंद्र और राज्यों की सलाह का ध्यान रखा जाना चाहिए। कोर्ट ने कहा कि सरकार पारदर्शिता लाने के लिए चीफ जस्टिस से मशवरे के बाद प्रक्रिया का ज्ञापन तय करे। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि हाईकोर्ट में जजों की नियुक्ति पर एमओपी को अंतिम रूप भारत के चीफ जस्टिस की सलाह से दिया जाना चाहिए। योग्यता के मानदंड पर गौर करते समय एमओपी को न्यूनतम उम्र का भी जिक्र करना चाहिए, जो कॉलेजियम के दिशा निर्देश के तौर पर काम करेगा। मैगी पर नेस्ले की मुश्किलें कम होती नजर नहीं आ रही हैं। सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को मैगी नूडल्स के सैंपल्स को दोबारा जांच के लिए भेजे जाने का आदेश दिया। अदालत ने कहा कि मैगी के ताजा सैंपल्स की मैसूर की लैब में फिर से जांच हो। इससे पहले 10 दिसंबर को एनसीडीआरसी ने मैगी नूडल्स के 16 और नमूनों का परीक्षण का आदेश दिया था। अदालत ने एनसीडीआरसी में चल रहे मामले पर रोक लगा दी है। साथ ही मामले से जुड़े दस्तावेज अदालत में जमा करने का आदेश दिया गया है। सूखे से पीड़ित 11 राज्यों को तत्काल राहत के लिए सुप्रीम कोर्ट ने कल केंद्र और राज्य सरकारों को नोटिस जारी किया। कोर्ट ने स्वराज अभियान की तरफ से दायर याचिका पर सुनवाई के दौरान यह आदेश दिया। इस याचिका में सूखे की समस्या से निजात दिलाने के लिए राज्य सरकारों के साथ केंद्र को भी कार्रवाई करने की मांग की गई थी। स्वराज अभियान सूखाग्रस्त आबादी को लाल राशन कार्ड की दर से 60 किलो अनाज देने की भी मांग कर रहा है। केरल में प्रधानमंत्री के कार्यक्रम में गैर मौजूदगी पर मुख्यमंत्री ओमन चांडी ने अपना पक्ष रखा है। प्रधानमंत्री के नाम लिखी चिट्ठी में उन्होंने केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह और राजीव प्रताप रूडी पर सदन को गुमराह करने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि केरल के दलित समुदाय के कार्यक्रम में प्रधानमंत्री के साथ शिरकत करने का न्योता देने के बाद उसे वापस ले लिया गया और इसके लिए उन्होंने अपने तर्क भी दिए हैं।
इसरो ने कल शाम पीएसएलवी 29 रॉकेट के ज़रिए सिंगापुर के छह उपग्रहों को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित किया। इन उपग्रहों को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से छोड़ा गया। प्रक्षेपण के 20 मिनट बाद ये उपग्रह पृथ्वी की कक्षा में स्थापित हो गए। सिंगापुर के इन उपग्रहों का वज़न 600 किलो से कुछ ज़्यादा है और इस साल इसरो का ये आखिरी प्रक्षेपण है। 11 नवंबर को इसरो ने फ्रेंच गुआना से संचार उपग्रह जी सैट फिफ्टीन का प्रक्षेपण किया था। इसरो ने अब तक 20 देशों के इक्यावन उपग्रहों का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है। इसरो का ये छठा व्यवसायिक अभियान है। अगले तीन महीने में तीन और उपग्रहों का प्रक्षेपण होना है। प्रधानमंत्री ने सफल प्रक्षेपण पर इसरो को बधाई दी है। नेपाल में मधेसी आंदोलन एक बार फिर हिंसक हो गया है। बुधवार को जनकपुर में राम की बारात के दौरान आंदोलनकारियों और सुरक्षा बलों के बीच झड़प हुई, जिसमें भारतीय श्रद्धालु समेत 22 से ज़्यादा लोग जख्मी हो गए हैं। दरअसल नेपाल के राष्ट्रपति विद्यादेवी भंडारी विवाह पंचमी के मौके पर जनकपुर के राम जानकी मंदिर में दर्शन के लिए पहुँची थी। उनके जनकपुर पहुँचते ही हज़ारों की तादाद में आंदोलनकारियों ने सड़कों पर उतरकर विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया। भीड़ को काबू में करने के लिए पुलिस को फायरिंग और आँसू गैस के गोलों का इस्तेमाल करना पड़ा। उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी ने कल diplomacy at the cutting edge नाम की किताब का विमोचन किया। उपराष्ट्रपति ने किताब के लेखक राजनयिक किशन एस राणा के कूटनीतिक कौशल की तारीफ़ करते हुए कहा कि कूटनीतिक दुनिया का हाल जानने के लिए सबको ये किताब पढ़नी चाहिए। इस मौके पर कई देशों के राजदूत और पूर्व राजनयिक भी मौजूद थे। बात मौसम की, पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी का दौर जारी है। जम्मू कश्मीर से लेकर हिमाचल, उत्तराखंड में हो रही इस बर्फबारी से तापमान में अचानक काफ़ी गिरावट आ गई है। मनाली में कल शून्य से तीन दशमलव चार डिग्री नीचे तापमान दर्ज किया गया, जबकि लाहौल स्पीति में तापमान शून्य से साढ़े छह डिग्री नीचे चला गया है। पहाड़ों पर बर्फबारी से मैदानी इलाकों में ठिठुरन है। समूचे उत्तर भारत में इस वक्त कड़ाके की ठंड पड़ रही है। और इसी के साथ फ़िलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आखिर में एक नज़र हेडलाइंस पर। अमेरिका में नौ साल बाद ब्याज दरों में चौथाई फ़ीसदी बढ़ोतरी। अर्थव्यवस्था में तेज़ी के बाद फेडरल रिज़र्व का फैसला। भारत से बाहर जा सकती है पूंजी, डॉलर में और मजबूती के आसार। आतंकवादियों के पनाहगार बना हुआ है पाकिस्तान। अमेरिकी प्रशासन ने पाकिस्तान के परमाणु कार्यक्रम पर भी जताई चिंता। भारत से संबंध सुधारने की दी नसीहत। जीएसटी पर सरकार ने दी एक फ़ीसदी अतिरिक्त कर हटाने के संकेत। वित्त मंत्री ने कहा, जीएसटी दर को संविधान विधेयक में शामिल करना संभव नहीं, जल्द सर्वदलीय बैठक बुलाएगी सरकार। दिल्ली सचिवालय छापेमारी में विपक्ष ने की जेपीसी की मांग। कांग्रेस ने कहा, इस्तीफा दें अरुण जेटली। सरकार ने कहा, मामले पर ना हो सियासत।
और अरुणाचल प्रदेश विधानसभा में स्पीकर को हटाने का प्रस्ताव ध्वनि मत से पारित, 33 विधायकों ने किया समर्थन। दिल्ली में कांग्रेस अध्यक्ष ने की राष्ट्रपति से दखल की मांग।